देखिए क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? It is given that the roots of the equation x square minus 4x minus log base 3p equal to 0 are real. For this the for this the minimum value of p. Roots real है तो p का मिनिमम वैल्यू बताना है। ओके, अब रूट्स रियल है और p का मिनिमम वैल्यू बताना, एक खास बात यह है कि यहाँ पर ऑलरेडी निगेटिव लिखा तो कोई दिक्कत नहीं, पर बेस थ्री है और मिनिमम वैल्यू पूछी, मैक्सिमम तो कितनी भी हो सकती है, क्योंकि किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में यदि c के आगे नेगेटिव लगा है तो वो रूट्स रियल ही होते हैं, पर क्योंकि यहाँ log भी है तो कुछ वैल्यू पे पॉजिटिव भी हो सकता है, तो हमें बताना है कितनी मिनिमम वैल्यू होगी, मैक्सिमम तो इनफाइनाइट तक जा सकती है। एक बात, बेस थ्री है तो एक बात पक्की है कि थ्री बेस पे बनेगा ये क्वेश्चन, यानी जैसे ये आंसर हो सकता है, ये आंसर हो सकता है, ये वन रख दोगे यहाँ पर तो वन पे ये जीरो हो जाएगा, तो रूट्स आपको रियली आएंगे। पर आपको मिनिमम पूछा है, मिनिमम मतलब तो वन जैसे सेटिस्फाई कर रहा है, तो आप अगर इन चारों ऑप्शन में देखें इसको तो ना ही लें, ये भी हो सकता है, पर मिनिमम पूछा है तो सबसे छोटा दिया हुआ आंसर यही है। तो अगर आप ऑप्शन से कर रहे होते तो आप ये बिल्कुल रख के कर सकते थे। मैं आपको बता देता हूं, जैसे ही आप लिखते हैं log बेस थ्री, थ्री की पावर माइनस फोर, तो आपको मिलता है x square minus four x, ये पावर मल्टीप्लाई में आ जाती, ऐसा लिखते हैं आप बेटा, तो आप ऐसा लिखते हैं x square minus four x plus four equal to zero. आप देखो इसके रूट्स रियल हैं और आपसे पूछा मिनिमम वैल्यू, तो इन चारों ऑप्शन में सबसे छोटा यही है, तो यही करेक्ट आंसर हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि ये सारे ऑप्शन सेटिस्फाई करेंगे, पर यहां पर मिनिमम ने आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। बाकी रहा सवाल कंप्लीट मेथड से करने का, तो आपको बोला रूट्स आर रियल, तो b square minus four a c greater than equal to zero या b square greater than equal to four a c. B square मतलब sixteen greater than equal to four, a one है और सी कितना बेटा, सी याद रखना माइनस का है, तो minus log base three p, यानी ये कैंसिल हो जाता तो four greater than equal to minus log base three p. अब क्योंकि इनइक्वलिटी में निगेटिव लगा है तो आप इसको रिवर्स कर देते, तो log base three p greater than equal to minus four, p greater than equal to three की पावर माइनस फोर, यानी p greater than equal to one by eighty one. तो मेथड से भी कर सकते थे, लॉजिक से भी कर सकते थे। और देखिए क्या बोला, मिनिमम पूछा तो सबसे छोटे ऑप्शन को पहले वेरीफाई करवाइए, मैक्सिमम पूछा तो सबसे बड़े को करवाइए। ऐसे छोटी छोटी टिप्स आपको कई बार क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच में बहुत हेल्प करती है।